जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप? अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने घरों में खुश होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आपको तुलसी के सूखे पत्ते का कुछ फायदे बताने जा रही हूँ। कई बार हमारे ना पास तुलसी के सूखे पत्ते बहुत सारे होते हैं और हमें समझ में नहीं आता कि इनका हम क्या करें। भगवान श्री हरि विष्णु को, लड्डू गोपाल को, श्री कृष्ण भगवान को जब तुलसी के पत्ते चढ़ा देते हैं, उसके बाद भी हमारे पास वो सूखे पत्ते बच जाते हैं। तो इन सूखे पत्तों का क्या करना चाहिए? ये सूखे पत्ते भी बहुत फायदे के होते हैं, इनके भी कुछ टोटके होते हैं। अगर आप इसे नियम के अनुसार करें तो इनके भी फायदे आपको मिल सकते हैं। अगर आपके पास तुलसी के सूखे पत्ते हैं तो आप इन पत्तों को अपने हाथ में लीजिए, माता लक्ष्मी से प्रार्थना कीजिए कि आपके घर में जो भी आर्थिक तंगी या परेशानी आ रही है वो दूर हो। और इसके बाद आप इन पत्तों को लाल कपड़े में बांध के अपनी तिजोरी में रख सकते हैं। तो इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होंगी और आपके घर में स्थिर वास करेंगी। इन सूखे पत्तों से आप एक लोटा लीजिए, उसमें तुलसी के पत्ते को डाल दीजिए, सूखे पत्ते जो होते हैं। उसके बाद आप अपने पूरे घर में इसका छिड़काव कर सकते हैं। तो आपके घर की जितनी भी नेगेटिविटी है वो सारी दूर हो जाएगी, घर की जितनी भी बुरी नज़र है वो दूर होगी। और आप इस सूखे पत्ते का जल मतलब एक लोटे में मिलाइए और इससे आप लड्डू गोपाल को स्नान भी करा सकते हैं। इससे भी भगवान श्री हरि विष्णु प्रसन्न होते हैं, हमारे लड्डू बाबू प्रसन्न होते हैं। तो आप ये उपाय कर सकते हैं। सूखे पत्ते अगर बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, बहुत ज़्यादा बच्चे मतलब उनका मन भटका हुआ है, आत्मविश्वास खोया हुआ है, तो सूखे पत्ते तुलसी के लीजिए, उनकी किताब में, उनकी पुस्तक के अंदर आप रख दीजिए और प्रार्थना कीजिए सरस्वती माता से कि हम बच्चे का मन पढ़ाई में लगे। आप देखिए उसके बाद बच्चे के अंदर एक अलग ही आत्मविश्वास आएगा। तुलसी के पत्ते सूखे हुए आपके पास बहुत है, आपको खांसी कफ बहुत ज़्यादा हो रहा है तो इस तुलसी के पत्ते का सेवन करिए, चाय में काढ़े में बना के पीजिए, आप देखिएगा आपका जो खांसी कफ है वो भी दूर होगा। तो तुलसी के सूखे पत्तों के बहुत सारे फायदे हैं, बस आपने इनको करके देखना है। बहुत ही अचूक से ये उपाय हैं। अगर आपने श्रद्धा विश्वास के साथ किया तो यकीन मानिए कि आपके जीवन की हर एक समस्या का समाधान अवश्य होता है। बस विश्वास की कमी होती है। विश्वास के साथ जब भी कोई कार्य कीजिए उसमें विश्वास अवश्य रखिए। अब मुझे आज्ञा दीजिए, मैं फिर आऊंगी इसी तरह के अद्भुत अनोखे उपाय के साथ में। जय श्री कृष्ण।